Hello dear aspirants, a very warm welcome to BodhisattvaPCS। काफी इंपॉर्टेंट ये वीडियो होने वाला है, चार पांच मिनट का जो भी वीडियो है ये। देखो, ये स्टैटिक पॉइंट ऑफ व्यू से भी, economic static point of view से भी और करंट अफेयर्स के लिहाज से भी, दोनों से इंपॉर्टेंट है। और यहां से निसंदेह एक आध प्रश्न पूछे ही पूछे जाएंगे आपके एग्जामिनेशन में, किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो इसे ध्यान से देखना। सबसे पहले देखो, ये केंद्रीय बजट 2024-25 का एक इन्फोग्राफिक है। इसको हम देख लेते हैं कि इसमें क्या-क्या स्टैटिक पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है और करंट अफेयर्स के पॉइंट ऑफ व्यू से पूरा बजट तो इंपॉर्टेंट है ही my dear friend. राजकोषीय घाटा, राजस्व घाटा, प्राथमिक घाटा और प्रभावी राजस्व घाटा। तो पहले इसको स्टैटिक पॉइंट ऑफ व्यू से देख लेते हैं, उसके बाद करंट अफेयर्स के व्यू से भी इसका दो डायमेंशन देखेंगे, एक फैक्चुअल डायमेंशन और एक एनालिटिकल डायमेंशन। राजकोषीय घाटे का मतलब क्या, फिस्कल डेफिसिट का मतलब क्या? देखो, सरकार के कुल राजस्व और कुल व्यय के बीच के अंतर को राजकोषीय घाटा कहते हैं, ठीक है। और ये सरकार द्वारा आवश्यक कुल उधार का क्या होता है, संकेत होता है। वहीं प्राथमिक घाटे की बात करें तो जो राजकोषीय घाटा होता है ना, पिछले वर्ष के ब्याज को यदि हम घटा दें, पिछले वर्ष के ब्याज भुगतान को घटा दें राजकोषीय घाटे में से, तो वो हमारे लिए प्राथमिक घाटा होता हो जाता है। हमारे लिए नहीं, गवर्नमेंट के लिए प्राथमिक घाटा हो जाता है। प्राइमरी डेफिसिट के रूप में उसे डिफाइन किया जाता है my dear friend. वहीं रेवेन्यू डेफिसिट की बात करें, that means राजस्व घाटे की बात करें, तो ये कुल राजस्व प्राप्तियों में से कुल राजस्व व्यय को घटाकर निकाला जाता है my dear friend. That means व्यय जो है एक्सीड कर जाता है। कहने का मतलब सरकार के पास इतना आय नहीं है कि वो अपने जो भी व्यय हैं उनको पूरा कर सके my dear friend, ठीक है। इसको ध्यान में रखना, इसे बोलते हैं रेवेन्यू डेफिसिट। और इफेक्टिव रेवेन्यू डेफिसिट क्या होता है, प्रभावी राजस्व घाटा क्या होता है? राजस्व घाटे में से जो पूंजीगत परिसंपत्तियों के निर्माण के लिए खर्चे किए जाते हैं ना, उसमें उसको घटा दिया जाता है, तो राजस्व घाटे में से हमें प्रभावी राजस्व घाटा मिल जाता है। तो ये स्टैटिक पॉइंट ऑफ व्यू से, economic static point of view से थोड़ा सा भी आपको अनुभव होगा और पीवाईक्यू एनालिसिस किया होगा तो आपको पता चल गया होगा कि ये वीडियो कितना इंपॉर्टेंट है my dear friend. अब आ जाते हैं करंट अफेयर्स के डायमेंशन को टच करने के लिए। इसमें घाटे की प्रवृत्तियां दिखाई गई है जीडीपी के प्रतिशत के रूप में अकॉर्डिंग टू the केंद्रीय बजट, यूनियन बजट 2024 और 25 my dear friend. देखो, सबसे पहले हम बजट अनुमान देख लेते हैं 2024-25 का। तो प्रभावी राजस्व घाटे की बात करें तो ये जीरो दशमलव छह फीसदी आंका गया है जीडीपी के प्रतिशत के रूप में। वहीं प्राथमिक घाटा एक दशमलव चार फीसदी, राजस्व घाटा एक दशमलव आठ फीसदी, वहीं राजकोषीय घाटा चार दशमलव नौ फीसदी। अब देखो, अब इसको आप याद करने के लिए ना बहुत कठिन परिश्रम करते हो आप। तो सबसे पहले नीचे से आप इनको देखो, इन्फोग्राफिक्स को पढ़ना या कोई भी डेटा डायग्राम को एनालिसिस करना, ये फोटोजेनिक मेमोरी यहाँ पे काम करती है। तो नीचे से यहाँ से शुरू करो तो देखो, ये प्रभावी राजस्व घाटा, प्राथमिक घाटा, राजस्व घाटा और राजकोषीय घाटा दिया गया है। अब नीचे से बढ़ोगे तो बढ़ते जा रहा है जीरो पॉइंट छह, एक दशमलव चार, इसी का दो गुना कर दो, एक दशमलव दो, उसमें पॉइंट दो बढ़ा दो, ऐसे ही ऐसे ही करा जाता है, थोड़ा बहुत दिमाग का कसरत किया जाता है एनालिटिकल अप्रोच के साथ। वहीं राजस्व घाटा, इसका एक पॉइंट चार का मतलब इसमें चार का दोगुना हो गया है, एक दशमलव आठ हो गया है, ठीक है। और वहीं बात करें राजकोषीय घाटा का, तो सबसे बड़ा घाटा है ये चार दशमलव नौ फीसदी, आप इजीली याद कर लोगे, ठीक है। तो एक ये 2024-25 के लिहाज से फैक्चुअल ओरिएंटेशन के साथ इंपॉर्टेंट तो है ही, इसके साथ साथ 2023-24 का भी संशोधित अनुमान काफी इंपॉर्टेंट होता है और एग्जाम में अमूमन प्रश्न यहां से भी पूछा जा सकता है, ठीक है। तो प्रभावी राजस्व घाटे की बात करें तो ये एक दशमलव आठ फीसदी रहा दो हज़ार तेईस चौबीस में, प्राथमिक घाटा दो दशमलव तीन फीसदी रहा, राजस्व घाटा दो दशमलव आठ फीसदी रहा और राजकोषीय घाटा पांच दशमलव आठ फीसदी के बराबर रहा माय डियर फ्रेंड, ठीक है। तो ये सारे घाटे ना, राजस्व घाटा और प्राथमिक घाटा काफी क्लोज हैं, तो इसको ध्यान में रखना। राजस्व घाटा दो दशमलव आठ फीसदी और प्राथमिक घाटा दो दशमलव तीन फीसदी के लिहाज से रहा, ठीक है। तो ये हो गया करंट अफेयर्स में फैक्चुअल डायमेंशन। अब एनालिटिकल डायमेंशन की बात करें, एनालिटिकल डायमेंशन की बात करें तो ये यहां से कैसे पूछा जा सकता है? तो देखिए, पूछा जा सकता है कि निम्न में से कौन सा स्टेटमेंट जो है घाटे की प्रवृत्तियों को दर्शाता है, सही रूप से दर्शाता है या गलत रूप से दर्शाता है according to the union budget 2024 और 25। आपको कहा जा सकता है, दर्शाया जा सकता है कि राजकोषीय घाटा 2022-23 से लगातार 2024-25 तक लगातार घटा है, ठीक है। तो ऑब्वियस लगातार घटा है, आप देखोगे 6.4 था 2022-23 में, तेईस चौबीस में 5.9 और तेईस फिर तेईस चौबीस के संशोधित अनुमान में ये बताया गया पाँच दशमलव आठ और अभी चार दशमलव नौ का टारगेट रखा जा रहा है, अनुमान रखा जा रहा है, ठीक है। सेम टू सेम यही ट्रेंड आपको राजस्व घाटे में भी दिख रहा है, प्राथमिक घाटे में भी दिख रहा है माय डियर फ्रेंड। प्राथमिक घाटा देखो दो तीन परसेंट रहा, फिर दो दशमलव तीन हो गया, ठीक है। फिर 2023-24 के बजट अनुमान और 23-24 के संशोधित अनुमान में आप देखोगे तो ये दोनों क्या है, ये बराबर है, ठीक है। तो यहां से भी पूछा जा सकता है कि प्राथमिक घाटा ऐसा घाटा रहा है कि 2023-24 के बजट अनुमान और संशोधित अनुमान दोनों के अनुसार जो है ये बराबर रहा दो दशमलव तीन फीसदी के बराबर, ठीक है। और फिर चौबीस पच्चीस में एक दशमलव चार फीसदी हो गया है, ठीक है। वही बात करें, लेकिन प्रभावी राजस्व घाटे की बात करें, अगर कहा जाए कि लगातार इसमें डिक्लाइन हुआ है, लगातार ये घटा है, तो ऐसा नहीं है माय डियर फ्रेंड। 2023-24 में ये दो दशमलव आठ फीसदी के बराबर था, ठीक है। हाँ, लेकिन एक बात मैं यहाँ पे ध्यान में रखना चाहूंगा, ये कोई हमारा फाइनेंशियल ईयर नहीं है, तो इस लिहाज से भी हम कहेंगे कि ये भी लगातार घटा है, इसमें ट्रेंड हम लगातार डिक्लाइन का ट्रेंड देख रहे हैं। देखो दो दो दशमलव आठ परसेंट था, फिर 2023-24 में ये अगर इसका संशोधित अनुमान देखें तो एक दशमलव आठ फीसदी आ गया और 2024 में चौबीस पच्चीस में जीरो दशमलव छः फीसदी के बराबर आ गया। तो ये था आपका ऐसे किसी भी इन्फोग्राफिक्स को, चाहे वो आपकी बजट से रिलेटेड हो, चा, चाहे यूनियन बजट से या आपके राज्य बजट से या इकोनॉमिक सर्वे राज्य और यूनियन का किसी से भी रिलेटेड हो, इस लिहाज से ऐसे तरीके से, ऐसे तरीकों से पढ़ोगे, इस डायमेंशन से पढ़ोगे तो चीजें आपके लिए काफी आसान हो जाएंगी my dear friend. I hope कि जो भी इसमें वीडियो में कंटेंट था, आपको जो भी मैं कन्वे किया, आप तक बहुत आसानी से पहुंच चुका है। और वीडियो अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलते हैं अगले वीडियो लेक्चर में, तब तक के लिए साइनिंग ऑफ, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत। और हाँ, पूरे बजट का जो भी टेक्निकल टर्म्स है उसका वीडियो जल्द ही इन शॉर्ट आपके साथ आने वाला है। और करंट अफेयर्स की वीडियो भी अब क्या हो जाएंगे, अब अप टू डेट होने लगेंगे my dear friend YouTube channel पे, ठीक है। तो यदि आपने उसको मिस किया है तो नीचे वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है, उस पर क्लिक करके आ, आ, उसको ज्वाइन करके वहां से उसे फॉलो कर सकते हो my dear friend. बहुत बहुत धन्यवाद आपका।